ए आर, प्लीज मुझे जाने दो, मुझे छोड़ दो प्लीज। मैं किसी को आपका सच नहीं बताऊंगी। आप कहोगे तो मैं ये देश ही छोड़ दूंगी। इस बार माफी दे दो ए आर, जाने दो मुझे। सोनी लगातार चिल्ला रही थी, पर ए आर पे और ना उसके आदमियों पे कोई असर हो रहा था। अक्स ये देखकर डर से कांप चुकी थी, पर अपनी आंखों के सामने वो किसी को ऐसे मरने नहीं दे सकती थी। वो घबराकर खुद से बोली, मैं मैं क्या करूं? कैसे बचाऊं इस लड़की को? मैं इसे ऐसे मरने नहीं दे सकती। क्या करूं? कैसे बचाऊं इसे? घबराहट में अक्स को कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसने अपने इधर उधर देखा। पास में एक बड़ा सा पत्थर पड़ा हुआ था। अक्स ने जल्दी से उसे उठाया और ए आर की तरफ फेंक दिया। वो पत्थर ए आर की कुर्सी पर जाकर लगा। उसकी आवाज पर सब इधर उधर देखने लगे। घबराहट में अक्स जल्दी से पीछे की साइड हटी, पर अक्स की परछाई ए आर ने देख ली। ए आर ऊंची आवाज में अपने लोगों से बोला, सिक्योरिटी अलर्ट, कोई यहाँ घुस आया है। जो भी यहाँ आया है वो बचकर नहीं जाना चाहिए। ए आर की आवाज पर सब एक आवाज में बोले, ओके सर। ए आर के सारे आदमी चारों तरफ फैलने लगे। दो आदमी ए आर के इशारे पर सोनी को खींचते हुए एक सीक्रेट जगह ले गए। अक्स धीरे धीरे पीछे हटकर अपने लिए छिपने की जगह ढूंढने लगी, लेकिन ए आर की नजर अक्स की परछाई पर ही थी। वो धीरे धीरे उसकी तरफ बढ़ने लगा। अक्स छुपते छुपाते एक दरवाजे से टकराई। वो जल्दी से अंदर गई और दरवाजा बंद करके जोर जोर से सांसें लेने लगी। फिर खुद से बोली, कंट्रोल अक्स, कंट्रोल, हिम्मत रख, तू कोशिश कर, यहाँ से तू भी निकल पाएगी और उस लड़की को भी निकाल लेगी, पर उसके लिए तुझे कुछ सोचना होगा। बोलते हुए अक्स जल्दी से कर्टन के पीछे छिप गई और गहरी सांसें लेने लगी। तभी अक्स ने देखा कि वो एक खूबसूरत से कमरे में पहुंच गई थी। ये बिग साइज का कमरा था जिसके बीचों बीच व्हाइट कलर का बेड पड़ा हुआ था। एक दीवार की पूरी साइड कांच की वॉल थी जिससे वो जन्नत का नजारा साफ नजर आ रहा था। पूरे रूम में व्हाइट कर्टन्स लगे हुए थे। बहुत ही यूनिक, खूबसूरत और सिंपल सा रूम था। उसे देख अक्स एक बार फिर हैरान होकर खुद से बोली, यहाँ का माजरा क्या है? बाहर इतना खूबसूरत जन्नत जैसा सब कुछ बनाया हुआ है, ये कमरा भी उसी जन्नत का हिस्सा है, तो वो अंधेरा गोडाउन सा वो क्या है? वो क्यों बनाया गया है?
अक्स को कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसे तो लग रहा था जैसे वो किसी अलग ही प्लेनेट पर आ गई हो। उसकी सांसें अभी तक तेज थी, हार्ट बीट कम होने का नाम नहीं ले रही थी। उसने एक बार फिर आंखें बंद करके गहरी सांस ली। तभी उसे अपनी कमर पर किसी के हाथ महसूस हुए। घबराकर उसने आंखें खोली तो उसके होश ही उड़ गए। ए आर ने एक हाथ अक्स के पेट पर रखा हुआ था, दूसरे हाथ से उसके दोनों हाथ कवर कर लिए और अपनी ठुड्डी अक्स की गर्दन पर रख दी, जिसे देख अक्स कांप उठी। ये कोई और नहीं, ए आर था। ए आर उर्फ अक्षर रॉय। उस वक्त अक्षर के मुंह पर भी नकाब था, जिसमें उसकी हरी आंखें साफ नजर आ रही थी, तो वहीं अक्स के चेहरे पर भी स्कार्फ था, जिसमें उसकी नीली आंखें डर से भरी हुई चमक रही थी। अक्स खुद को छुड़ाने की कोशिश करते हुए कांपती आवाज में बोली, छोड़िए, छोड़िए मुझे, को, कौन है आप? अक्षर ने सर्द आवाज में कहा, ये ए आर की दुनिया है। यहाँ इंसान आ तो अपनी मर्जी से जाता है, पर जाता मेरी मर्जी से है। बोलते हुए उसकी आवाज डेविल टाइप लग रही थी, जिसे सुनकर अक्स अंदर तक दहल गई। अक्षर ने अपने हाथ को अक्स के पेट पर रखकर उसे घुमा दिया, जिससे वॉल पर लगे शीशे में वो दोनों नजर आने लगे। अक्स की नजर शीशे पर पड़ी, जिसमें अक्षर की सिर्फ आंखें नजर आ रही थी। गहरी हरी आंखें जो देखने में बेहद खूबसूरत थी, पर उस वक्त वही खूबसूरत आंखें अक्स के अंदर डर भरने लगी। जैसे ही अक्षर की नजर अक्स के चेहरे पर पड़ी, पूरा चेहरा कवर, सिर्फ नजर आई तो गहरी नीली आंखें जिनमें दहशत भरी हुई थी। अक्षर जैसे उन आंखों में खोसा गया। कुछ पल ऐसे ही निकल गए। अक्स लगातार खुद को अलग करने की कोशिश कर रही थी, पर अक्षर की कैद से आजाद होना इतना आसान नहीं था। अक्षर ने अक्स की आंखों को देखते हुए खोए हुए लहजे में कहा, तुम्हारी ये आंखें, क्या इनमें कोई जादू है? अक्षर की बात सुनकर अक्स चीखते हुए बोली, छोड़िए मुझे, क्यों पकड़ के रखा है आपने? और और उस लड़की को क्यों मारना चाहते हैं आप? अक्स की बात सुनकर अक्षर होश में आया। अपनी गिरफ्त अक्स पर मजबूत बनाते हुए बोला, अगर मैं ना जाने दूं तुम्हें तो? बोलते हुए अक्षर कुछ अजीब सा फील कर रहा था। उसकी अजीब बातें अक्स को डरा रही थी। उसे देख अक्स खुद से बोली, ये इंसान बहुत अजीब और डरावना है। ये मेरे साथ कुछ भी कर सकता है। मुझे किसी भी तरह से यहाँ से निकलकर उस लड़की को ढूंढना होगा।
अक्षर उसकी नीली आंखें अभी भी अपनी तरफ खींच रही थी। अब अक्षर अक्स का चेहरा देखना चाहता था। जैसे ही अक्षर अक्स के चेहरे के करीब अपना हाथ ले जाकर उसके स्कार्फ पर हाथ रखा, अक्स ने जोर से अक्षर को धक्का दिया, जिससे अक्षर बेड पर जा गिरा। अक्स तेजी से वहां से भागने लगी और जैसे ही वो गेट तक पहुंची, उससे पहले अक्षर बेड से उठकर अक्स के सामने आ गया। अक्षर ने अक्स को अपनी गोद में उठा लिया। अक्स चीखते हुए बोली, छोड़ो मुझे, क्यों कैद कर रखा है मुझे, प्लीज मुझे जाने दो। अक्षर ने कोल्ड वॉइस में कहा, अभी ए आर का मन नहीं है कि तुम जाओ। बोलते हुए अक्स को लेकर बेड की तरफ बढ़ने लगा। वो अपनी हरी आंखों से लगातार अक्स की आंखों को देखे जा रहा था। उसका यूं अक्स को देखना उसे और भी डरा रहा था। अक्षर उसे लेकर बेड की तरफ बढ़ने लगा, फिर बेड पर ले जाकर उसे बेड पर लिटा दिया और खुद उसकी तरफ बढ़ने लगा। उसे अपनी तरफ बढ़ता देख अक्स की सांसें तेज होने लगी। घबराहट से उसका गला सूखने लगा। अक्स ने उसे हाथ से रोकते हुए कंपकपाती आवाज में कहा, नहीं नहीं नहीं, मेरे करीब मत आना। लेकिन अक्षर अक्स की आंखों में खोकर लगातार उसकी तरफ बढ़ रहा था। क्या राज है ए आर के इस दुनिया का? क्या करने वाला है अक्षर अक्स के साथ? क्या अक्स खुद को और सोनी को बचा पाएगी? क्या अक्षर कर देगा अक्स के साथ हद पार? जानने के लिए देखते रहिए तू जिद है हमारे YouTube channel Kehkasha F M.